सबसे ज्यादा कॉमेडी VIDEOS बनाई जाती है हमारी YouTube की हमारे बेडरूम के अंदर, क्योंकि जब ना तो हमारे पास सेट फ्रेम करने के पैसे थे और ना ही हमारे पास कोई क्रू था जो लोकेशन देखने इधर उधर जा सके। तो ऑलमोस्ट जितने भी क्रिएटर्स हैं जो आज के टाइम पे बड़े-बड़े लेवल पे है, उन सभी ने शुरुआत जो करी थी अपने बेडरूम से करी थी। तो कायदे से बनता भी यही है कि हम भी अपने बेडरूम से शुरुआत करें कि कैसे एक कमरे के अंदर जो आपका बेडरूम है वहां पे आप अच्छे से वीडियो को शूट कर सकते हो। तो हम यहाँ पे एक कमरे के अंदर है, एक सिंपल सा बेडरूम है, कुछ भी ऐसा स्पेशल यहाँ पे नहीं है। तो इसके अंदर अब किस तरीके से अच्छे से शूट किया जाए। अब देखो, फ्रेम बनाने को तो आप यहाँ पे दुनिया भर के फ्रेम्स बना सकते हो, जैसे वो अमीरों की पिक्चरें आपने देखी होंगी जहाँ पे वो अमीर लड़का या लड़की उतरती है बेड से तो उनके पैरों के नीचे एक बहुत ही महंगी सी चप्पल होती है, तो उस चप्पल का क्लोजअप आप ले रहे हो, उतरते हुए पैर आप दिखा रहे हो। इस तरीके से शॉट्स तो आप किसी भी तरीके के दिखा सकते हो। या फिर कोई आदमी ऑफिस से घर आ रहा है, उसने आते ही अपना सामान फेंका, बिस्तर पे फेंका और वो आके बैठा। इस तरीके से सीन जो होते हैं वो हर किसी के अलग-अलग तरीके के होते हैं, लेकिन इनको प्रॉपर तरीके से शूट कैसे किया जाए। अब हम यहाँ पे यूज करेंगे वो सारी टेक्निक्स जो हमने पिछले पांच चैप्टर्स में सीखी है। अब हम यहाँ पे एक सीन शूट करेंगे कि एक इंसान बेड पे बैठा हुआ है, टीवी देख रहे हैं नॉर्मल तरीके से, और दूसरा एक इंसान वहां पे आता है, बेड पे बैठता है और उसके साथ हंसते हुए बातचीत करता है। अब इसे देखो कि आप अच्छा किस तरीके से शूट कर सकते हो। कैमरा टेक्निक्स हमारी बहुत सारी यहाँ पे यूज हो सकते हैं, जैसे लड़का कमरे के अंदर एंटर करता है तो एंटर करते हुए का सीन, साथ में हमारा कैमरा जो है ट्राइपॉड पे लगा हुआ है, ट्राइपॉड के नीचे हमारा कपड़ा भी है। अब जैसे जैसे हमारा कैरेक्टर कमरे के अंदर एंट्री करेगा, एंट्री करके वो आके बेड पे बैठेगा, तो यहाँ से हमारा ट्राइपॉड पे ही एक मोशन हो जाएगा कि हमारा ट्राइपॉड इस तरीके से मूव कर रहा है। अगर हमारा फ्रेम कुछ ज्यादा ही वाइड है, सब कुछ पहले से ही कमरे में नजर आ रहा है, तो आपको क्या करना है कि वीडियो को थोड़ा सा जूम करके बनाना है। अगर आप मोबाइल से शूट कर रहे हैं तो टेलीफोटो लेंस आपके होते ही हैं, टेलीफोटो लेंस की मदद से आपको थोड़ा जूम इन करना है। यहाँ पे जैसे हमने जूम करा तो कैरेक्टर आके चल के हमारे बेड पे बैठता है, तो वहीं पे हमारा कैमरा मूवमेंट भी अच्छे से दिखाई देगी। अगर तो आपको ये पूरा शॉट इसके आगे की बातचीत जो है वो वन टेक में ही रखनी है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, ट्राइपॉड के नीचे जो कपड़ा लगा हुआ है वहां से जब आके लड़का बैठ गया तो हमारा ट्राइपॉड हल्का हल्का सा हम मूव करने लग जाएंगे। उससे होगा क्या, बेसिकली जो हमारा सीन है जहां पे लोगों को लगेगा कि एक स्टैटिक सीन बन रहा है, यहाँ पे अब ये फ्रेम रुक जाएगा, वहीं पे अगर हमारा मोशन साथ साथ हल्का हल्का सा भी लेफ्ट या राइट की तरफ जाएगा तो वो काफी अच्छा हमें नजर आएगा और हमारा फ्रेम भी अच्छे से मूविंग होता हुआ दिखाई देगा। इसके बाद अगर कोई डायलॉग में इंटरेस्टिंग सी चीज आती है जहां पे वो एक दोनों को देख के बात कर रहे हैं, तो वहां पे आप over the shoulder camera angle use करके 180 डिग्री का जो रूल है उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। 180 डिग्री रूल अगर सिंपल से शब्दों में मैं आपको समझाऊं तो जिस कंधे की साइड से आपकी बैक साइड आ रही है उसी साइड हमारा कैमरा रहेगा। ऐसा नहीं हो कि दूसरी साइड से आपका फेस दिखाई दे रहा है और पूरा इस तरफ घूम के आपका एक कंधा आ रहा है। जो आपका कंधा कैमरा के बैक साइड के लिए यूज किया जा रहा है उसी साइड पे ही हमारा कैमरा हमारे फेस की तरफ दिखाई देगा।
अब यहाँ पे आप एक बहुत ही प्रोफेशनल लेवल की चीज कर सकते हो जो काफी लोग इग्नोर कर देते हैं, वो ये कि हम अपने कमरे के एम्बियंस को यूज करेंगे अपनी वीडियो में। अब उन दोनों की बातें तो इंटरेस्टिंग हो चुकी है, लेकिन वहां पे आप किस तरीके से जो टीवी लड़का देख रहा था पहले, वो टीवी की आवाज एकदम से लोग गायब कर देते हैं, लेकिन एक्चुअल में हमें कभी भी ऐसा नहीं करना। हमारी जो टीवी की आवाज होगी वो बैकग्राउंड में हल्की हल्की चलती रहेगी और जैसे ही अगर आपको कोई इंटेंस मोमेंट आता है, कोई डायलॉग आता है या कुछ भी सरप्राइज आता है, वहां पे हमारी टीवी की वॉल्यूम ज्यादा हो जाएगी और वही सेम एम्बियंस हमारा एक वीडियो को यहाँ से यहाँ पहुंचा देगा। और अगर आपका बेडरूम का सीन पूरा रात का है तो वहां पे हम इसकी लाइटिंग को भी बहुत ज्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे टीवी के बार बार जैसे आप देखेंगे कि कोई भी एक फ्रेम नहीं रहता, वहां पे कलर चेंज होते रहते हैं, तो वहीं पे आप करेक्टर के ऊपर भी वो हल्की हल्की सी लाइट चेंज कर सकते हैं। अगर तो आपके पास कोई भी एक आरजीबी लाइट है तो उसकी मदद से आप कैरेक्टर के ऊपर अलग-अलग तरीके की लाइट डाल सकते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो कैरेक्टर है एक बहुत ही अलग लेवल की फील आएगी कि टीवी की लाइट हमारे कैरेक्टर के फेस पे पड़ रही है, जिस वजह से जो कैरेक्टर है उनकी जो बातें करने का जो एम्बियंस है वो भी काफी अलग-अलग होता जा रहा है। ये छोटी-छोटी चीजें ही हमारी वीडियो को बहुत ही ज्यादा टॉप लेवल का बनाती है। अब बेडरूम के अंदर जो आपके मोस्टली शॉट्स होते हैं वो या तो यही होगा कि हमारे ट्राइपॉड को हम कैमरा को थोड़ा-थोड़ा मूव करेंगे, या फिर मान लो कैरेक्टर आपका जैसे टीवी देख रहा है, मैच देख रहा है, तो जैसे-जैसे मैच में इंटेंसिटी बढ़ती जाएगी हमारा जो कैरेक्टर का क्लोजअप है वो भी बढ़ता जाएगा। जैसा मैंने आपको पिछले चैप्टर्स में समझाया था कि जितनी ज्यादा इंटेंसिटी हमारी बढ़ेगी वीडियो में उतना ज्यादा क्लोजअप भी हम करते जाएंगे। यहाँ पे जैसे जैसे हमारा कैरेक्टर मैच में इंटरेस्टिंग होता जा रहा है कि अब आगे क्या होने वाला है, तो हम वैसे वैसे कैरेक्टर के फेस की तरफ कैमरा को मूव करते जाएंगे। अब या तो यहाँ पे आप जूम कर सकते हैं, और अगर आप जूम नहीं कर सकते तो ट्राइपॉड में जैसे मैंने आपको बताया था कि दो टांगे आगे की तरफ रख के ट्राइपॉड को हम आगे की तरफ उठा सकते हैं। काफी ज्यादा स्मूथ और काफी ज्यादा सिनेमैटिक हमें वो मूवमेंट देखने को मिलती है। और एक चीज हमेशा ध्यान रखना कि बेडरूम में जब भी कोई भी आप लाइट यूज करो तो वो कभी भी सामने से ना हो या नीचे से ना हो। हमेशा आपने कभी भी नोट किया हो ये चीज कि जो लाइट होती है आपके कमरे में या किसी भी दुनिया के किसी भी घर के कमरे में, वो हमेशा ऊपर से ही होती है। तो जो भी लाइटिंग आप यूज करो वो हमेशा ऊपर की तरफ से ही रखो। तो अगर तो आप अपनी वीडियो को नेचुरल रखना चाहते हो, जितना दिखाना चाहते हो कि सनलाइट आ रही है या कमरे की लाइट है हमारे ऊपर, तो वो सारी लाइटें हमारी ऊपर की तरफ से ही होंगी। अनलेस एंड अनटिल आप कुछ नया एक्सपेरिमेंट करना चाहते हो तो कभी भी लाइट आपको नीचे की तरफ से नहीं रखनी है। तो गाइस I hope आपको समझ आया हो कि बेडरूम के अंदर किस तरीके से आपको सीन शूट करने चाहिए अपनी VIDEOS के लिए। इसके साथ हम मिलते हैं अगले सेकंड मोस्ट इंपोर्टेंट लोकेशन के साथ, जिसमें आपको सिखाया जाएगा कि दूसरी लोकेशन पे किस तरीके से शूट किया जाता है।